तहजीब सिखा दी मुझे एक छोटे से मकान ने, दरवाजे पर लिखा था थोड़ा झुककर चलिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। संपूर्ण हिंदी साहित्य इतिहास को प्रश्नोत्तर रूप में हम संकलित कर रहे हैं, उसके भाग संख्या पंद्रह के अंदर। मैं हूं आपका दोस्त Aadi Ganesh. वीडियो को आपको लाइक कर देना है और वास्तव में आप शेयर किया करो वीडियो को, जितने भी आपके ग्रुप है फेसबुक व्हाट्सअप, जितना ज़्यादा शेयर करोगे, जितने ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगा, उतना ही ज़्यादा अपना चैनल, अपना ये परिवार बढ़ेगा और ज़्यादा लोगों की मदद हो पाएगी। जो भी आपके साथी मित्र आगामी NET, first grade, N V S, K V S, D S S B जिसकी भी तैयारी कर रहे हैं, चलिए शुरुआत करते हैं। सूफी काव्य धारा चल रही थी भक्तिकाल के अंदर, उसी से संबंधित कुछ और प्रश्न हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं सूफी काव्य धारा का सर्वप्रथम कवि विभिन्न विद्वानों ने किसको माना है। पाँच छह प्रश्न बनाने के बजाय एक ही प्रश्न में इसको समेटा है कि अलग-अलग विद्वानों ने, किन-किन विद्वानों ने सूफी काव्य धारा का सबसे पहला कवि किसे माना है। आचार्य शुक्ल की हम बात करें तो आचार्य शुक्ल जो है कुतुबन को सूफी काव्य धारा का सर्वप्रथम कवि मानते हैं। वहीं आगे हम बात करें हजारी प्रसाद द्विवेदी की, तो हजारी प्रसाद द्विवेदी ईश्वरदास को सूफी काव्य धारा का प्रथम कवि मानते हैं। आगे बढ़ते हैं, नगेंद्र की बात करें, डॉक्टर नगेंद्र की, तो ये असाइत को मानते हैं और गणपति चंद्र गुप्त भी असाइत को मानते हैं। तो शुक्ल तो मानते हैं कुतुबन को, हजारी प्रसाद द्विवेदी ईश्वरदास को, नगेंद्र असाइत को, गणपति चंद्र गुप्त भी असाइत को। अब बात करें डॉक्टर रामकुमार वर्मा की, तो ये मानते हैं मुल्ला दाऊद को मानते हैं ये। लेकिन अगर सर्वमान्य मत की बात आए, किसी पर्टिकुलर एक रचनाकार का नाम नहीं दिया जाए, लेखक का, साहित्य इतिहासकार का, तो वहाँ पर आप पूछ लिया जाए कि सूफी काव्य धारा का प्रथम कवि कौन है, तो वहाँ पर होगा मुल्ला दाऊद, जो चंदायन के रचनाकार हैं। सर्वमान्य मत यह है। आगे बढ़ते हैं, असाइतकृत हंसावली का रचना स्रोत क्या है? तो ये विक्रम एवं बेताल की कथा पर आधारित है। अगला प्रश्न, शेख नबीकृत ज्ञानदीप में किसकी कथा है? तो शेख नबीकृत जो ज्ञानदीप है उसके अंदर राजा ज्ञानदीप और रानी देवयानी की कथा मिलती है हमें। अगला प्रश्न, प्रेम मार्गी शाखा के प्रतिनिधि कवि कौन माने जाते हैं? मलिक मोहम्मद जायसी प्रेम मार्गी शाखा के प्रतिनिधि कवि के रूप में प्रतिष्ठित है। आगे बढ़ते हैं, तन चितुर मन राजा कीन्हा, हिय सिंगल पद्मिनी चिन्हा, प्रस्तुत पंक्ति किस काव्य से है? पद्मावत से। अगला प्रश्न है, वहीं हम बात करेंगे पद्मावत में कुल कितने खंड या सर्ग हैं, तो इसके अंदर हमें सत्तावन खंड या सर्ग देखने को मिलते हैं।
अब पद्मावत से जुड़े प्रतीक विधान बहुत बार पूछे जाते हैं, तो एक तरफ तो पात्र रख लिए हमने और दूसरी तरफ प्रतीक है, तो ये सारे पात्र और प्रतीक आपको याद होने चाहिए, बहुत बार ये प्रश्न पूछा जाता है। सबसे पहले बात करें चित्तौड़ की, तो चित्तौड़ यहाँ पर पात्र है और प्रतीक क्या माना गया चित्तौड़ को? तन या शरीर, ठीक है। सिंगलदीप जो है उसको माना गया प्रतीक हृदय। राजा रत्नसेन जो नायक है, मन या योगी साधक भी आता है, कहीं मन नहीं आएगा तो योगी साधक आएगा। रानी पद्मावती जो नायिका, ये सात्विक बुद्धि का प्रतीक है, ठीक है। और रानी नागमती जो सह नायिका है वह सांसारिक बुद्धि। तो रानी पद्मावती तो सात्विक बुद्धि और रानी नागमती जो है सांसारिक बुद्धि। हीरामन तोते की बात करें, गुरु राघव चेतन जो सभा पंडित था उसकी बात करें तो शैतान के रूप में, और अलाउद्दीन खिलजी जो था माया के रूप में। तो चित्तौड़ तो तन हो गया, सिंगलदीप हृदय हो गया, रत्नसेन मन या योगी साधक, पद्मावती सात्विक बुद्धि हो गई और नागमती सांसारिक बुद्धि, हीरामन तोता गुरु, राघव चेतन शैतान, अलाउद्दीन खिलजी माया। ये विशेष तौर से आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं कि आचार्य शुक्ल ने सूफी पद्धति का अंतिम ग्रंथ किसे माना है? तो आचार्य शुक्ल ने सूफी पद्धति का अंतिम ग्रंथ नूर मोहम्मद कृत इंद्रावती को माना है। आगे बढ़ते हैं, आचार्य शुक्ल ने रत्नसेन और पद्मावती को किस किस का प्रतीक माना है? तो रत्नसेन को तो आत्मा का प्रतीक और पद्मावती को परमात्मा का प्रतीक माना है आचार्य शुक्ल ने। अगला प्रश्न, प्रेम कथा एही भांति विचारहु, बुझी लेऊ जो बुझे पारहु, उक्त पंक्तियाँ किस काव्य ग्रंथ की है? तो ये पंक्तियाँ जो है पद्मावत की है। तो शुक्रिया दोस्तों, ये थे कुछ विशेष प्रश्न। अच्छे लगे हो तो लाइक कर दें और सभी मित्रों को शेयर करें ताकि बाकी लोग भी जुड़कर इससे इसका लाभ ले सके। और पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं और चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा आपने, तो जो कोने में रेड कलर वाला सब्सक्राइब का बटन है उस पर क्लिक करें, घंटे के निशान को दबाएं, फिर ऑल नोटिफिकेशन लिखा हुआ आएगा, उस पर क्लिक कर लीजिएगा ऑल पर, ताकि भविष्य में जो भी वीडियो डाले जाएंगे उनकी सूचना भी आपको मिलती रहे।